नमस्कार, तो आज हम डिस्कस करेंगे computer knowledge NCERT base class three रहेगी ये। इससे पहले हम दो क्लासेस डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो जरूर देखिएगा, आपके लिए हेल्पफुल रहेंगी। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। देखिए, पिछली वीडियो में हमने पी रोम, जिसमें डाटा को मिटाया नहीं जा सकता है, ई पी रोम में यूवी रेस की सहायता से हम डाटा को मिटा सकते हैं। और जो आपका ई पी रोम है, इसके ई स्क्वायर पी रोम भी कहा जाता है, इसमें विद्युत के जरिए डाटा को मिटाया जा सकता है। ये सब हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था। आज हम डिस्कस करेंगे रोम चिप्स के बारे में। देखिए, जो रोम चिप्स हैं आपकी, ये दो टाइप की होती हैं, बी आई ओ एस चिप, जिसकी फुल फॉर्म है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, और C M O S chip, complementary metal oxide semiconductor chip. इनके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, जिसमें हम सबसे पहले बायोस चिप के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसकी फुल फॉर्म थी बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। देखिए, बायोस चिप का इस्तेमाल हम बूटिंग करने के लिए किया जाता है। देखिए, यहाँ पे बूटिंग शब्द का मीनिंग क्या है। जब भी आप नया कंप्यूटर लेते हैं, उसमें ऑपरेटिंग सिस्टम यानी जैसे विंडोज़ हो गया, ये डलवाते हैं, तो उस क्रिया को क्या कहा जाता है, बूटिंग कहा जाता है। देखिए, बूटिंग के दौरान या बूटिंग करते समय बायोस चिप जो है वो एक टेस्ट करती है। इस टेस्ट का नाम है आपका पोस्ट टेस्ट। यहाँ से आपकी कई बार फुल फॉर्म पूछ ली जाती है, power on self test test किया जाता है बूटिंग प्रक्रिया के दौरान। देखिए, इसके बाद हम डिस्कस करेंगे सी एम ओ एस चिप के बारे में। देखिए, सी एम ओ एस की फुल फॉर्म है आपके पास कम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर। देखिए, कंप्यूटर के अंदर डेट एंड टाइम को अपडेट करने के लिए सीमोस चिप का यूज़ किया जाता है। देखिए, सीमोस चिप में कुछ बैटरीज लगी होती हैं। जैसे आपका जो लैपटॉप है अगर कई बार डेड हो जाए, उसकी बैटरी डाउन हो जाए, आप दो तीन दिन के बाद भी अपने लैपटॉप को ऑन करते हैं तो जो आपका डेट और टाइम है वो सही चल रहा होता है, वो चल रहा होता है सीमोस चिप के कारण, जिसके अंदर सीमोस बैटरीज लगी होती हैं, जिसके कारण आपका डेट और टाइम जो है वो अपडेट रहता है। देखिए, यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि कौन सी चिप के द्वारा जो आपके कंप्यूटर का डेट और टाइम जो है वो अपडेट रहते हैं, तो ये रहते हैं आपके सीमोस चिप के कारण। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे देखिए फ्लैश मेमोरी के बारे में। देखिए, फ्लैश जो मेमोरी है वो आपकी रीराइटेबल मेमोरी है, इसमें डाटा को दोबारा लिखा जा सकता है। देखिए, जो फ्लैश मेमोरी है इसमें डाटा को पुनः लिखा जा सकता है, डाटा को आप डिलीट कर सकते हैं, दोबारा से इसे लिखा भी जा सकता है। ये आपकी नॉन वोलेटाइल मेमोरी है, जैसे आपकी लाइट चली जाए तो डाटा पे कोई असर नहीं पड़ेगा। आपकी परमानेंट मेमोरी है, ये स्थायी मेमोरी है। इसके एग्जाम्पल आपके मोबाइल फ़ोन हो गए, डिजिटल कैमरा, प्रिंटर, ये सभी जो एग्जाम्पल हैं ये आपके फ्लैश मेमोरी के हैं। याद रखिएगा, फ्लैश मेमोरी आपकी रीराइटेबल मेमोरी है, नॉन वोलेटाइल है और परमानेंट मेमोरी है। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे कैश मेमोरी के बारे में। देखिए, कैश मेमोरी आपका एस रैम का एक प्रकार है। एस रैम की फुल फॉर्म है आपके पास स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। देखिए, जो पिछली वीडियो थी उसमें हमने डिटेल में डिस्कस किया है स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी के बारे में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप देख सकते हैं। देखिए, रैम की गति को इंक्रीज करने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, कैश मेमोरी का। देखिए, जो काम रैम आपकी 180 नैनो सेकंड में करता है वही काम कैश मेमोरी आपका 45 नैनो सेकंड में कर देती है। यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि सबसे फास्टेस्ट मेमोरी कौन सी है, तो वो है आपकी कैश मेमोरी। इसके बाद हम कैश मेमोरी के बारे में थोड़ा सा डिस्कस और करेंगे। देखिए कैश मेमोरी जो है आपका डी रैम और सीपीयू के बीच में बफर के रूप में कार्य करती है। डी रैम की फुल फॉर्म है आपकी dynamic state sorry dynamic random access memory और सीपीयू है आपका central processing unit. D RAM की फुल फॉर्म याद रख लीजिएगा और याद रखिएगा कि जो कैश मेमोरी है वो बफर के रूप में डी रैम और सीपीयू के बीच कार्य करती है। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे वर्चुअल मेमोरी के बारे में। देखिए वर्चुअल मेमोरी को हिंदी में आभासी मेमोरी के नाम से जाना जाता है, आभासी मेमोरी कहा जाता है इसको। देखिए हार्ड डिस्क की खाली जगह पर बनाई जाने वाली मेमोरी आपकी कौन सी मेमोरी है? Virtual memory. देखिए रैम की मेमोरी को बढ़ाने के लिए हम किस मेमोरी का इस्तेमाल करते हैं? ये किया जाता है वर्चुअल मेमोरी का इस्तेमाल। जैसे आपने अपने लैपटॉप या कंप्यूटर की रैम की मेमोरी बढ़ानी हो तो आप किस मेमोरी का यूज़ करेंगे? वर्चुअल मेमोरी का। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है यहाँ से कि रैम की मेमोरी को बढ़ाने के लिए किस मेमोरी का इस्तेमाल किया जाता है? वर्चुअल मेमोरी का। देखिए वर्चुअल मेमोरी और मेन मेमोरी के मध्य प्रोग्राम को आप स्वैप करके बड़ी आसानी से रैम में चला सकते हैं। इस पॉइंट को याद रख लीजिएगा। देखिए इसके बाद हम डिस्कस करेंगे सेकेंडरी या ऑक्सिलरी मेमोरी के बारे में। देखिए जो आपकी सेकेंडरी मेमोरी है इसे ऑक्सिलरी मेमोरी के नाम से भी जाना जाता है। सेकेंडरी मेमोरी ही आपकी ऑक्सिलरी मेमोरी है जिसमें आपकी मैग्नेटिक डिस्क, ऑप्टिकल डिस्क और सॉलिड स्टेट डिस्क ये तीनों आपकी सेकेंडरी मेमोरी में आती हैं। इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे आगे, जिसमें हम सबसे पहले मैग्नेटिक डिस्क के बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए मैग्नेटिक डिस्क के उदाहरण है आपके एच डी डी यानी hard disk drive, floppy disk जिसे लचीली डिस्क भी कहा जाता है, इसके उदाहरण है मेमोरी डिस्क आपकी। देखिए हार्ड डिस्क को हम स्टैक ऑफ डिस्क कहते हैं क्योंकि इसमें एक डिस्क के ऊपर दूसरी डिस्क रहती है, इसलिए हम स्टैक ऑफ डिस्क भी कहते हैं इसको। देखिए स्टैक ऑफ डिस्क के कारण इसके विंचेस्टर डिस्क भी बोला जाता है। ये क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि विंचेस्टर डिस्क किसे कहा जाता है, तो ये कहा जाता है आपके मैग्नेटिक डिस्क को। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे हार्ड डिस्क के घूमने की स्पीड को। देखिए हार्ड डिस्क को जो घूमने की स्पीड है ये आपकी छत्तीस सौ ले छत्तीस सौ से लेके बहत्तर सौ रोटेशन पर मिनट है। यहाँ से याद रख लीजिएगा आप कि जो आपके हार्ड डिस्क के घूमने की स्पीड है उसको किस में नापा जाता है, आरपीएम में, यानी रोटेशन पर मिनट में, चक्कर प्रति मिनट। ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया था एक बार। देखिए इसके बाद हम डिस्कस करेंगे फ्लॉपी डिस्क के बारे में। फ्लॉपी डिस्क जो है आपकी आपकी सेकेंडरी मेमोरी की यानी ऑक्सिलरी मेमोरी का उदाहरण है। फ्लॉपी डिस्क आपकी फ्लेक्सिबल डिस्क है। देखिए कई बार क्वेश्चन बनते हैं इनके साइज से। ये आपकी आठ इंच की होती है, पाँच से ही एक बटा दो इंच की होती है और तीन से ही एक बटा दो इंच की इनके साइज होते हैं। याद रख लीजिएगा आठ इंच, पाँच से ही एक बटा दो इंच और तीन से ही एक बटा दो इंच। देखिए जो फ्लॉपी डिस्क है आपकी दोनों सतह पर होती है। जो पहली सतह है उस पर आप केवल डाटा को रीड कर सकते हैं और जो आपकी दूसरी सतह है उसमें आप डेटा को रीड और राइट दोनों कर सकते हैं। देखिए जो आपकी फ्लोपी डिस्क है इसको हम सेक्टर में बांटते हैं। जैसे आपके ये डिस्क होगी, इसके कुछ सेक्टर होंगे और कुछ ट्रैक होंगे, इस प्रकार के आपके ट्रैक होंगे और ये सेक्टर होंगे। देखिए किसी भी डिस्क को ट्रैक और सेक्टर में बांटने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, तो ये कहलाती है आपकी फॉर्मेटिंग। इस क्वेश्चन को याद रख लीजिएगा, किसी भी डिस्क को ट्रैक और सेक्टर में बांटने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, फॉर्मेटिंग। और एक सेक्टर में जो है वो आपके 512 बाइट्स होते हैं। ये क्वेश्चन आपका आया हुआ था, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। देखिए अभी तक हमने डिस्कस किया है मैग्नेटिक डिस्क के बारे में, अब हम डिस्कस करेंगे ऑप्टिकल डिस्क के बारे में। देखिए ऑप्टिकल डिस्क के अंडर आपका सीडी, डीवीडी और बीआरडी आते हैं। सीडी की फुल फॉर्म पूछ ली जाती है कई बार, कॉम्पैक्ट डिस्क, और इसके इन्वेंटर थे आपके जेम्स रसल। डीवीडी इसकी फुल फॉर्म है डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क, जिसके इन्वेंटर थे डेविड पॉल गर्ग। और जो बीआरडी है ब्लू रे डिस्क, इसके इन्वेंटर थी कंपनी है आपकी ब्लू रे एसोसिएशन। ये आपके ऑप्टिकल डिस्क के उदाहरण हैं, यानी सेकेंडरी मेमोरी के डिस्क के उदाहरण हैं आपके। देखिए सेकेंडरी मेमोरी में हमने मैग्नेटिक डिस्क, ऑप्टिकल डिस्क, इन दोनों के बारे में डिस्कस कर लिया है। जो आपकी थर्ड मेमोरी है यानी सॉलिड स्टेट डिस्क है, इसमें आपका जो है वो पेन ड्राइव और जो आपका फ्लैश ड्राइव आते हैं। ये आपके क्वेश्चन बनता है यहाँ से कि जो आपका फ्लैश ड्राइव है ये किस मेमोरी का उदाहरण है, तो ये आपका सेकेंडरी मेमोरी यानी ऑक्सिलरी मेमोरी का उदाहरण है। पेन ड्राइव भी आपकी सेकेंडरी मेमोरी है, फ्लैश मेमोरी भी आपकी सेकेंडरी मेमोरी है, और जो ये सॉलिड स्टेट डिस्क के उदाहरण है। तो यह है अंत इस वीडियो का। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करिएगा, जुड़े रहिएगा your good study channel से। Do work hard, God bless you all.